कि दोस्तों welcome my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुछ काम की वीडियो ही मैं यूट्यूब पर आपसे शेयर करता हूं जिनका कुछ मतलब होता है, ठीक है। आज का क्वेश्चन जो कि आपको पूरे यूट्यूब पर या आप गूगल करेंगे तो डायरेक्ट आंसर आपको नहीं मिलेगा, इनडायरेक्टली तरीके से घूम घाम के आपको आंसर मिलेगा, लेकिन आपको मैं सीधा आंसर दूंगा। क्वेश्चन यह है कि कितने एम्पियर पर कितने माइक्रोफैराड का capacitor यूज़ कर सकते हैं हम डीसी में, ठीक है। यानी कि अगर हमने डीसी पावर सप्लाई बनाई है या डीसी पावर सप्लाई कहीं लगी हुई है तो कितने वोल्टेज या कितने माइक्रोफैराड का capacitor लगेगा कितने एम्पियर के लिए, बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो को आप पूरा देखेंगे, समझते हैं। देखिए दोस्तों, मेरे पास तीन capacitor मैं लाया हूँ अलग अलग वैल्यू के। सबसे पहले बता देना चाहता हूँ, ये मेरे पास है 50 वोल्ट और 2200 माइक्रोफैराड का। उसके बाद इसको देखते हैं, ये हमारे पास 25 वोल्ट्स यानी 25 वोल्ट और 2200 माइक्रोफैराड का। और तीसरा capacitor है हमारे पास 1000 माइक्रोफैराड और 10 वोल्ट का, ठीक है। बिल्कुल ईजी तरीके से समझ लेते हैं दोस्तों। एक एम्पियर के लिए 1000 माइक्रोफैराड का capacitor यूज़ किया जाएगा, ठीक है। ये देखिए, ये 2200 माइक्रोफैराड का capacitor है, यानी कि ये हम 2 एम्पियर तक यूज़ कर सकते हैं। जब आउटपुट में 2 एम्पियर तक का करंट हम ले रहे हैं तो ये capacitor बहुत अच्छे से काम करेगा। मतलब मिनिमम रेंज जो रहेगी वो 2 एम्पियर के लिए ये अच्छे से काम करेगा। 1000 माइक्रोफैराड के लिए 1 एम्पियर आउटपुट आराम से मिल जाता है। ऐसे ही अगर मान लीजिए 2 एम्पियर या उससे कुछ कम एम्पियर का आउटपुट यूज़ कर रहे हैं तो ये वाला 2200 माइक्रोफैराड बढ़िया से काम करेगा। और तीसरा वाला capacitor लेके समझेंगे, इस पे लिखा है 1000 माइक्रोफैराड, यानी 1 एम्पियर या उससे कम का करंट आउटपुट में जा रहा है, ठीक है, 1 एम्पियर से कम, तो ये 1000 माइक्रोफैराड वाला capacitor यूज़ करेंगे। ये बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं वोल्टेज की, ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो देखिए, अगर आपके पास आउटपुट में आपने पंद्रह वोल्ट, बारह वोल्ट, पंद्रह वोल्ट, सोलह वोल्ट, उन्नीस वोल्ट, बीस वोल्ट तक की सप्लाई यूज़ करी है तो उससे तीन चार वोल्टेज ज़्यादा का ही capacitor यूज़ करना है, यानी कि पच्चीस वोल्ट का यूज़ करेंगे, ठीक है। इससे क्या रहेगा, capacitor हमारा हीट नहीं करेगा। मान लीजिए आपकी पावर सप्लाई जनरेट कर रही है छब्बीस वोल्ट, पच्चीस वोल्ट, चौबीस वोल्ट, आपने लगा दिया पच्चीस का, तो फिर ये गर्म होके हो सकता है फट जाए, लेकिन फटेगा तभी जब वोल्टेज बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेंगे। मान लें पच्चीस वोल्ट का है ही अगर, और आप यूज़ कर लें सप्लाई चालीस की, तो ये फट जाएगा, ठीक है। उसके बाद बड़े से समझते हैं, सीधे समझा रहा हूँ दोस्तों, ज़्यादा घुमा फिरा के बात को नहीं कहूँगा। अब जैसे ये पचास वोल्ट बाईस सौ माइक्रोफैराड है, तो इसको कहाँ इस्तेमाल करेंगे? इसको हम यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर चालीस से पैंतालीस वोल्ट की आउटपुट मिल रही हो और दो एम्पियर मिल रहे हो मैक्सिमम, ठीक है, वहाँ पे ये वाला capacitor यूज़ कर सकते हैं। यानी कि शॉर्ट में समझाया जाए अगर आपको तो एक एम्पियर आउटपुट के लिए एक हज़ार माइक्रोफैराड बिल्कुल उचित वैल्यू है, सही वैल्यू है। और आउटपुट में अगर दस वोल्ट आ रहे हैं तो पंद्रह का यूज़ करना है, पंद्रह का capacitor नहीं आता पंद्रह वोल्ट का, तो पच्चीस का यूज़ कर लीजिए। बेसिकली ज़्यादा वैल्यू का capacitor यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आपको वोल्टेज रेगुलेट करने हो तो आप लीनियर आईसी यानी अठहत्तर जीरो पाँच, अठहत्तर जीरो नौ, अठहत्तर जीरो बारह, वो सब अठहत्तर जीरो चौदह, वो सब यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो आपको समझ में आई हो। बेसिकली जो एक मेन बात थी वो यही थी, कितने एम्पियर पर कितने माइक्रोफैराड। तो समझ लीजिए डीसी capacitor जितने भी सप्लाई में जो हो रहे हैं हर एक एम्पियर के लिए एक हज़ार माइक्रोफैराड यूज़ होगा। आउटपुट में दो एम्पियर निकल रहा है तो दो हज़ार या बाईस सौ माइक्रोफैराड, तीन एम्पियर निकल रहा है तो फिर तीन को पैरेलल में कर दीजिए माइक्रोफैराड, चार यूज़ निकल रहा है तो ऐसे दो पैरेलल में कर दीजिए, ठीक है। वीडियो इंपॉर्टेंट थी क्योंकि डायरेक्टली इसका आंसर मैंने भी बहुत टाइम तक ढूंढा था, नहीं मिलता है, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइट्स यहाँ पर घुमा फिरा के बात को बताया जाएगा, ठीक है। बहुत सारे फार्मूलाज आपके सामने रखे जाएंगे, समझ में कुछ भी नहीं आता है क्योंकि हम सिर्फ डायरेक्ट आंसर ढूंढ रहे होते हैं। तो मैंने आपसे सीधा आंसर, स्ट्रेट आंसर आप तक शेयर करा है। और वीडियो समझ में आई हो, अच्छी लगी हो, आप चैनल को लाइक करिएगा जिससे मुझे समझ में आ जाएगा। और ऐसे ही वीडियो देखनी हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाकी पसंद आए तो दोस्तों से शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ कुछ अच्छी वीडियो के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।